हलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई यूटूब चैनल डिपी अडूकर दोस्तो आज हम लोग हिंदी की अठार्मी टेस्ट स्रीज हल करने वाले हैं और 17 हम लोग खल कर चुके हैं अठार्मी ये स्रीज है और ये तीसरी टेस्ट स्रीज है आपकी अनेक सब्दों के लिए एक सब्द ठीक है दो स्रीज आपको इसके बाद और मिलेंगी तो हमारे चार टॉपिक कंप्लीट हो जाएंगे इसके बाद विलोम सब्द बचेंगे और आपका बचेगा परयावाची ठीक है तो दोनों मेंसे क्या पहले प्रारम करना है आप लोग बताएंगे कमेंट करके कि पहले हम लोग परयावाची पढ़ें या फिलोम सब्द पढ़ें ठीक है और जीयस की टेस्ट स्रीज भी कल से स्टार्ट हो जाएगी ठीक है तो आप और भी आप लोग जीएस के कुश्चन डेली आप 20-25 कुश्चन हल करेंगे ठीक है तो इस तरी से हम लोग जो है जीएस और हिंदी को साथ साथ लेकर चलेंगे 200 नंबर का पेपर होगा आपका 140 नंबर का जीएस और 60 नंबर की आपकी हिंदी होगी ठीक है तो हम लोग को कुल म होंगे और आगस्वस्त हो जाएंगे कि प्री में हमारा हो जाएगा और मेंस की त्यारी प्राइडम कर देंगे ठीक है तो चलिए शुरुआत करते हैं फिर और हाँ 6393-350-769 इस पर आप नोट्स लिखकर के वाट्सप कर दीजिए वहां पर आपको रिपलाई किया जाएगा कि कैसे आप नोट्स वाले गुरूप में जोड़ पाएंगे PCS की टेश्ट स्रीज प्रारम हो चुकी है वो भी आपको मिल जाएगी उसके लिए टेश्ट स्रीज लिखकर के वाट्सप कर दीजिए इसी नंबर पर और जो आरो की स्रीज है समीछा दिकारीक स्रीज 2021 के लिए वो आपको 15 जून के आसपास उपलब्द कराई जाएगी ठी एक महिने तक चलेगी यानि 15 जून से 15 जुलाई तक एक महिने चलेगी और 15 दिन बचेगा उसमें आप लोग प्रक्टिस करेंगे एक अगस्त को एक जाम देंगे ठीक है इस पर नोट से लेकर वाट्सप कर दिए और या फिर आप कॉल भी कर सकते हैं सुबह 10 बजे से लेकर 10 सेकंड का समय है आपके पास सही उत्तर दीजेगा और इसको अपना जिरूर सेर करना है लाश्ट में कमेंट करके जो कटनाई से समझने योग है उसके लिए क्या होगा एक सब्द और इसका विकल्पाप का सही होगा सी यानि की दुरबोद ठीक है क्या सही होगा सब्द है प्रथा लौकिक भूगोलिये या पार्थिव जो प्रत्वी से संब्द है उसके लिए एक सब्द क्या होगा उसके लिए आपका हो जाएगा एक सब्द पार्थिव ठीक है पार्थिव हो जाएगा जो प्रत्वी से संब्द है या प्रत्वी से जुड़ा हुआ है कोशन नमबर तीन पर आते हैं, कनिष्ठिका और मध्यमा के बीच की उंगली को कहते हैं, कनिष्ठिका और मध्यमा के बीच की उंगली को क्या कहा जाता है, अनामी, अनिमिका, अनामीका या अनामिका, कौण सा विकल्ब सही होगा, और इसका आंसर आपका हो जाएगा D अनामिका कहा जाता ठीक है ये प्रस्टन पूछा गया है आरो में कोशन नमबर फॉर जिसकी कोई कीमत ना हो सके वाक्यान्स के लिए एक सब्द है कीमती अमूल्य या बहुमूल्य आफर उप्यक्त में से कोई नहीं जिसकी कोई कीमत ना हो सके तो ये आपका हो जाएगा अमूल्य ठीक यानि जिसका कोई मूल्य ना हो वो अमूल्य है चलिए नेक्ट जो कभी बूढ़ा ना हो के लिए उप्यक्त सब्द का चैन करें अमर, अजर, सदा बहार या तरोड जो कभी बूढ़ा ना हो क्या होगा अंसर अजर होगा अजर जो कभी बूढ़ा ना हो ना कहते कि अजर अमार हो गया है तो अजर होगा ऐसका कोई संगती के कारण चरत्र पर दोस लगना उप्यक्त सब्द का चैन करें कोई संगती के कारण चरत्र पर दोस लगना अपियस अपकीर्ती कलंक या फ़र दोस चरत्र और इसके लिए आपका एक सब्द हो जाएगा कलंक कुछ अंगती के कारण चरत्र पर दोस लगना है नहीं की कलंक लगना जंगल में लगने वाली आग के लिए एक सब्द क्या होगा चुनिए अनल दावानल जत्रानल या बड़वानल जंगल में लगने वाली आग को बताना है और इसका अंसर आपका हो जाएगा दावानल जंगल में लगने वाली आग दावानल और पेट में लगने वाली आग तो वो जटराग नहीं होती है ठीक है चली कुछ नमबर आठ जिसके पास कुछ ना हो उसके लिए एक सब्द है अभावगरस्त अकिंचन दीनहीन या महादीन जिसके पास कुछ ना हो उब्युक सब्द क्या होगा बताएं और इसका आंसर आपका हो जाएगा अकिन्चन जिसके पास कुछ ना हो क्या कहेंगे उसको अकिन्चन कहेंगे मोक्ष की इक्षा रखने वाला वाक्यांस के लिए उप्युक्त सब्द है योगी, मुक्तिकामी, मुमुक्षू या तपश्वी मोक्ष की इक्षा रखने वाला और इसका अंसर आपका हो जाएगा सी, मुमुक्षू कुशन नमबर टैन पर आते हैं हवन में जलाने वाली लकड़ी के लिए सुद्ध सब्द क्या होगा हवन समगरी, वन कास्ट, सुष्क कास्ट या समिधा जो हवन वागरा में लकड़ी इस्तिमाल की जाती, प्रियोक की जाती है उसको हम क्या कहेंगे उसके लिए एक सब्द होता है समिधा पती, युक्ता, इस्तरी को एक सब्द में क्या कहेंगे पती, युक्ता, इस्तरी ये तो साथ कुस्षन एक बार हो भी जुका है I think ऐसा कुछ था प्रसन तो इसका अंसर आपका हो जाएगा C यानि की सदवा ठीक है जो कुस्षन आप लोग के गलत हो रहे हैं उन पर आप लोग विचार करेगा उनको सर्च करिए कि आखर आप ये प्रसन आपका गलत क्यों हुआ ठीक है हमारा स्रीज देने का उद्देश यही है कि जो गलतियां आप लोग एक्जामनेशन हॉल में करते हैं वो गलतियां यहां पर कर लें क्योंकि वहां गलती नहीं होनी चाहिए और वहां पर गलती हो गई तो फिर बड़ी दिक्कत हो जाएगी इसलिए जो भी गलतियां करना है यहां पर कर लें आगे चलके आपसे गलतियां ना हो चलिए कुछ नंबर बारा पर आते हैं महल के भीत्री भाग को किस सब्द में जानते हैं गर्ब ग्रें भीत्री तल अंतापुर या रनिवास महल का भीत्री भाग क्या कहलाता है उसे कहते हैं अन्तह पुर्व ठीक और रन्यवास क्या होता है जो इस्तरी कड़े परदेम रहती है उसे रन्यवास कहा जाता है जो नभ में चलता है के लिए एक सब्द होगा खेचर खचर नभूत पत्र नभ पाली नभ बाली क्या होगा एक सब्द जो नभ में चलता है और उसका अंसर होगा आपका ए खेचर फोर्टीन पर आते हैं व्याकरण के ग्याता के लिए सब्द है व्याकरण के ग्याता के लिए सब्द है व्याकरणी व्याकरता व्याकरण या व्याकरणग्य जो व्याकरण का ग्याता हो उसे हम क्या कहेंगे एक सब्द में उसके लिए एक सब्द आपका हो जाएगा व्या करण कि कुस्षन नंबर 15 पर आते हैं बढ़ा चड़ा कर कहना के लिए एक सब्द है बढ़ा चड़ा कर कहना क्या होगा अतिवादी अतिशय अतियंद अतिशयोक्ति और इसका अंसर आपका हो जाएगा अतिशयोक्ति कुस्षन नंबर 16 पर आते हैं बहुत अधिक बोलने वाला व्यक्ति वक्ता अधिवक्ता प्रवक्ता या वाचाल यह तो आप सही लगाई देंगे अक्सर प्रचलन में इस सब्द रहता है आंसर क्या हो जाएगा आंसर डी हो जाएगा वाचाल 17 पर आते हैं जिसका इलाज ना हो सके उसके लिए उप्युक्ति सब्द है असाध्य दुसाध्य साधन हीन या स्रमसाध्य और इसका अंसर आपका हो जाएगा ए असाध्य जिसका इलाज ना हो सके असाध्य आते हैं जो छीड ना हो सके उसके लिए उप्युक्ति सब्द चो होगा अमिट अपार अक्छय या फिर अनंत्य जो छीड ना हो सके और उसके लिया आपका एक सब्द होगा अक्षय नाइन्टीन पर आते हैं जो एक कुछ जानता है यहाँ पर प्रस्मिशार करिए जो सब कुछ जानता है यह एक नहीं होगा जो सब कुछ जानता है उसके लिए एक चब्द क्या होगा त्रिकालग्य, बहोग्य, ज्यानी या सरवग्य और इसका आंसर आपका हो जाएगा D जो सब कुछ जानता है उसे सरवग्द कहेंगे और लाश्ट कुछिशन ट्वन्टी है जिसके सरवग्य, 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 जिसके पर मिलता हूँ अगली स्रीज में नमस्कार धन्वाद